iPhone में डिफरेंट टाइप के फॉन्ट्स यूज करना चाहते हो, जो वीडियो मैंने यूट्यूब पे बनाया है वो प्रोसीजर नहीं फॉलो करना है, तो फिर आप इसका एक शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हो। तो शॉर्टकट का नाम है फॉन्ट स्विचर। एक बार ये शॉर्टकट आप इंस्टॉल कर देते हो, उसके बाद शॉर्टकट्स के ऐप में आपको इस पर्टिकुलर शॉर्टकट पे टैप कर लेना है एंड यहाँ पे जिस वर्ड को आपको कन्वर्ट करना है इन अ डिफरेंट फॉन्ट, वो यहाँ पे टाइप करके यहाँ पे आपको डन कर लेना है। अब नेक्स्ट आपको यहाँ पे बहुत सारे फॉन्ट के ऑप्शन मिल जाएंगे, उसमें से मैं जो सिलेक्ट करने वाला हूँ ये वाला है। तो इस वाले ऑप्शन पे जैसे मैं टैप करूंगा यहाँ पे वो वर्ड दूसरे फॉन्ट में टाइप हो जाएगा। एंड नेक्स्ट आपको यहाँ पे ओके कर लेना है, यहाँ पे एक बार आपको अलाउ कर देना है एंड उसके बाद जिसको भी आपको सेंड करना है वहां पे जाके आप जैसे ही पेस्ट करोगे तो नए फॉन्ट में आपका वर्ड आपको मिल जाएगा। इस शॉर्टकट को इंस्टॉल करने के लिए लिंक आपको मेरे यूट्यूब पे मिल जाएगी।